Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe crochet. तो देखिए गोपाल जी की ड्रेस हमने बनाई है, छः और सात नंबर गोपाल जी को आ जाएगी और छः नंबर गोपाल जी की चोली हमने अपनी चैनल पे वीडियो अपलोड कर दिया है। तो हम इसका घेरा बनाएंगे पहले तो, और दूसरे पार्ट में हम इसका ये वाला जो पैटर्न है वो बनाएंगे। घेरे बनाने का मतलब यही है कि घेरा और पैटर्न दोनों बनाने हम जाते हैं तो जब भी कोई घेरा बनाते हैं और पैटर्न बनाते हैं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो मैंने जितने भी घेरे आते हैं इस तरह के, देखिए ये हमारा फ्रंट पोस्ट वाला घेरा है, तो इसके लिए भी हमने वीडियो अपलोड कर दिया है। जो देखिए हमने ये वाली छाते वाली ड्रेस बनाई थी, तो इसमें ये वाला घेरा फ्रंट पोस्ट वाला यूज़ हुआ था। तो पूरी ड्रेस और ये डिज़ाइन सब कुछ हम बनाएं तो देर लग जाएगी, इसीलिए हम पहले घेरा अपलोड कर देते हैं और बाद में भी कोई भी ड्रेस बनानी हो तो इसमें ये वाला घेरा अगर यूज़ होता है तो सिर्फ हमें पैटर्न ही बनानी पड़ेगी, इसका वीडियो आपको अलग से मिल जाएगा। तो ये हम सारे घेरे जो होते हैं अलग अलग तरीके से वो सारे अपलोड कर देते हैं। देखिए इस ड्रेस के साथ हमने मुकुट नहीं अपलोड किया, लेकिन इस तरह के मुकुट के वीडियो बहुत सारे मैंने अपलोड किए हैं और सिर्फ एक छाता बना करके मैंने पीछे लगा दिया है। तो आप इसके साथ मुकुट इस तरह का बना लीजिए। और इससे पहले हमने ये वाली ड्रेस बनाई है, देखिए ये वाली, तो ये है पाँच और छः नंबर गोपाल जी की। तो ये वाला जो है वो बैक साइड वाला है, वो हम खास करके ये वाला हमारा फ्रंट पे आता है, ऐसी भी चोली हमने बनाई है और ये हमारा बैक साइड है, इसमें ये वाला फ्रंट साइड है। तो इसमें भी हमने प्लेन घेरा और ये वाली चोली दोनों की वीडियो अपलोड कर दी है। प्लेन घेरा अगर आप बनाना चाहते हैं तो भी आप इसमें बना सकते हैं। इसके साथ का मुकुट भी बनाया है। और ये वाली जो ड्रेस है अभी हम बनाने वाले हैं घेरा, वो वाले आप हर नंबर में बना सकते हैं। देखिए हमने जीरो और एक नंबर गोपाल जी की बना करके अपलोड की है वीडियो, इन दोनों की वीडियो अपलोड हो चुकी है। और ये है पाँच नंबर गोपाल जी की, चार और पाँच नंबर गोपाल जी की आ जाएगी। देखिए बहुत ही प्यारी लगती है। और ये वाला मुकुट हमने बहुत बार बना करके वीडियो अपलोड किया है, तो इसमें से देख करके आप बना सकते हैं। तो ये वाला जो ड्रेस है इसमें हमने ये प्लेन घेरे में बनाई है ये वाली डिज़ाइन। और डिज़ाइन किस तरह से बनानी है देखिए इसी में से ये वाली पैटर्न है, लेकिन ये जब हम ड्रेस बनाएंगे तब बता देंगे किस तरह से रो डालनी है। फिलहाल मैंने ये बताने के लिए किया है कि देखिए प्लेन घेरा होता है तो भी हम इसमें ये वाली डिज़ाइन बना सकते हैं। और इसमें ये हमने कली वाला घेरा डाला है, तो इसी तरह का घेरा हम इस वीडियो में बनाएंगे। चोली हमने छः नंबर की बना करके कंप्लीट कर दी है। तो चलो घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे।
और आप चाहे तो हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो देखिए ये वाली चोली तो हमने बना दी, लेकिन जॉइंट करना बाकी रखा है क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं किस तरह से स्लिप स्टिच करते हैं, किस तरह से ऊपर का वर्क करते हैं, स्लिप स्टिच किया हुआ हो इसके ऊपर किस तरह से करते हैं। तो छः नंबर की चोली के एंड में हमारे पास अट्ठाईस ट्वेंटी एट चेन होती है। तो इसमें हम पहली चेन में डाल करके सिंगल क्रोशे की आखिरी रो हमने बनाई है, तो पहले सिंगल क्रोशे की चेन में डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे। स्लिप स्टिच एकदम से खुले हाथ से करेंगे क्योंकि बाद में हमें इसमें फिर से क्रोशिया करना है। राउंड कंप्लीट करके आएंगे तब हम इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो बाजू जो होती है ये वाली आर्म होल होता है, वहाँ तक हम स्लिप स्टिच से जाएंगे, फिर वहाँ से घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे इस तरह से। ऐसे करके स्लिप स्टिच करते हुए साइड तक चले जाएंगे ऐसे। और अब हम यहाँ से घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए हम एक, दो और तीन, देखिए यहाँ पर आ गए। फिर हमने घेरा यहाँ से बनाना स्टार्ट किया। तो ये हमने तीन चेन बनाई। इसके बाद हम नेक्स्ट वाली चेन में सेम चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, दो डबल क्रोशे के बाद एक चेन, फिर से एक बार डबल क्रोशिया नेक्स्ट वाली चेन में। नीचे हमें कोई चेन स्किप नहीं करनी है। एक बार किया, फिर नेक्स्ट वाली चेन में सेम चेन में दो बार ऐसे दो किया, इसके बाद एक चेन, फिर से एक और नेक्स्ट वाली चेन में सेम चेन में दो, दो बनाने के बाद एक चेन, इस तरह से पहले एक फिर दो, दो बनाने के बाद एक चेन। तो इसी तरह से हम राउंड को कंप्लीट कर देंगे। और यहाँ पर स्लिप स्टिच में आएंगे तब मैं बता दूंगी किस तरह से वर्क करना है। और ये हमारे अट्ठाईस चेन है हमारी आखिरी राउंड में, तो हमारी चौदह कलियां बनेगी। इसे हम एक कली बोलते हैं। देखिए यहाँ पर से हॉल दिखता है, यहाँ पर से हॉल दिखता है, तो ये हमारी एक कली हुई। इस तरह से हमारी चौदह कलियां बनेगी। तो इस राउंड को कंप्लीट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम स्लिप स्टिच जो हमारी बनाई हुई थी वहाँ पर आ गए हैं। तो यहाँ पर हमने दो डबल क्रोशे बना करके एक चेन भी ले ली है। तो जो हमने स्लिप स्टिच बनाई थी इसे ही हम उठाएंगे। देखिए इस तरह से ऐसे नीचे से चेन नहीं उठाएंगे, जो हमने ऊपर स्लिप स्टिच बनाई थी वो ही हम उठाएंगे। तो एक बार बनाया, नेक्स्ट चेन में सेम चेन में दो बार बनाएंगे, एक और ये दो ऐसे, और फिर से एक चेन, फिर से एक और फिर से नेक्स्ट वाली चेन में दो, ऐसे, और फिर से एक चेन और यहाँ पर एक बार और नेक्स्ट वाली चेन में सेम चेन में दो बार, ऐसे, और राउंड कंप्लीट हो गया। और फिर एक चेन लेकर के ये जो हमने तीन चेन बनाई है इसमें तीसरी वाली चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे ऐसे। तो तीन तीन ये हमारी होती है वो एक कली होती है। तो आप इस तरह से गिन लीजिए, आपकी चौदह कली आई होगी। तो ऐसे ही हम दूसरा राउंड स्टार्ट करेंगे। एक, दो और ये तीन, तीन चेन ले ली। अब तीन तीन के ऊपर हमारे चार चार हो जाएंगे। नेक्स्ट वाले के ऊपर तीन की चेन को हम एक डबल क्रोशिया काउंट करेंगे और तीसरी वाली चेन के ऊपर हमें सेम चेन में दो बार बनाना है। पहले हमने दो में एक एक किया देखिए, और दूसरी सॉरी आखिरी वाली चेन में हमने दो बार बनाया, फिर एक चेन। हर वक्त दो बार बनाने के बाद एक चेन बनानी है। फिर से दूसरी कली के ऊपर आ गए हैं हम, तो तीन के ऊपर यहाँ पर भी चार हो जाएंगे। दूसरे के ऊपर एक बार बनाया, अब तीसरे के ऊपर सेम चेन में दो बार बनेगा। तो एक एक हमारा हर कली में बढ़ता जाएगा हर एक राउंड में। फिर से एक चेन, दो लेने के बाद हमें एक चेन बनानी है। फिर से एक के ऊपर एक, दूसरे के ऊपर एक और तीसरा वाला जब आएगा हमारा इसके ऊपर सेम चेन में दो, फिर से एक चेन लेकर के नेक्स्ट वाली कली में जाएंगे। तो देखिए इस तरह की कलियां हमारी बनती जाएगी, तीन के ऊपर चार चार बनते जाएंगे। तो राउंड कंप्लीट कर दी। तो देखिए दूसरा राउंड कंप्लीट हो गया है। एक चेन ली और अब हमने जो तीन चेन पहले बनाई थी इसकी पहली चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे। फिर से एक, दो और तीन चेन बनाएंगे और अब जो हमारे चार है इसके ऊपर पाँच पाँच हो जाएंगे। नेक्स्ट वाले के ऊपर एक, फिर से नेक्स्ट वाले के ऊपर एक और आखिरी वाला जो हमारा चौथा है इसके ऊपर सेम चेन में दो बार, एक और ये दो। तो तीन की चेन को हम एक डबल क्रोशिया काउंट करेंगे और देखिए हमारे पांच हो गए। अब हम एक चेन लेंगे, दो बना करके हमें हर वक्त एक चेन लेनी है। फिर से नेक्स्ट वाली कली में इसी तरह से करेंगे। देखिए चार के ऊपर पांच बना देंगे, तीन के ऊपर एक एक करेंगे और चौथे डबल क्रोशे के ऊपर दो बार बना देंगे।
तीन हो गया और ये चौथा वाला जो है इसके ऊपर सेम चेन में दो बार बनाएंगे इस तरह से, और फिर एक चेन, फिर से नेक्स्ट वाली कली में जाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमारे आखिरी वाली के ऊपर हमें दो बनाना है, तो चार के ऊपर हमारे पाँच पाँच बन जाएंगे। तो इसी तरह से राउंड कंप्लीट कर दीजिए। तो देखिए तीसरा राउंड भी कंप्लीट हो गया और तीसरे राउंड में हमारे पास पाँच पाँच डबल क्रोशिया आए हैं। अब हम एक चेन लेंगे और यहाँ पर जो हमने तीन चेन बनाई थी इसकी पहली चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइंट कर देंगे। और अब हम चौथी रो स्टार्ट करेंगे, एक दो और तीन। और अब हमारे पास पाँच पाँच है, इसके ऊपर छः छः बन जाएंगे। तो इस घेरे को छोटा और बड़ा बनाना बहुत इजी है। इसी तरह से हमारा घेरा बढ़ता जाएगा। अब इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं करना है, जितना भी घेरा आपको बड़ा बनाना है आप इसी तरह से बढ़ाते जाइए। आखिरी वाला डबल क्रोशिया जब हमारा आए, देखिए हमने चार के ऊपर एक एक बना दिया। अब पांचवे के ऊपर सेम चेन में दो बार बनेगा, सेम चेन में दो बार और फिर एक चेन। फिर से देखिए पाँच के ऊपर हमें छः करना है यहाँ पर, तो चार के ऊपर हम एक एक बार बनाएंगे और आखिरी वाले के ऊपर दो बार बनाएंगे। तो इसी तरह से हमारा घेरा बनता जाएगा। देखिए इस तरह से चार के ऊपर एक एक कर दिया, अब पांचवे के ऊपर सेम चेन में दो और फिर एक चेन और आखिरी वाली कली ऊपर फिर से स्टार्ट कर देंगे। तो इसी तरह से हमारा घेरा बढ़ेगा। पहले हमारे तीन थे, फिर चार हो गए, फिर पाँच हो गए, अब छः छः हो गए और दो के बाद एक चेन लेनी है। तो इस तरह से हमारी एक कली बनती जाएगी। तो इस राउंड को भी इस तरह से कंप्लीट कर दीजिए। देखिए चौथा राउंड भी कंप्लीट हो गया है। एक चेन लेकर के तीसरी वाली चेन में डाल करके हम राउंड को ज्वाइंट कर देंगे स्लिप स्टिच से ऐसे। फिर एक दो और तीन चेन बनाएंगे और अब हमारे छः छः है, इसके ऊपर हमारे सात हो जाएंगे। आखिरी वाले के ऊपर हम दो बार बनाएंगे। तो आपको समझ आ गया होगा कि इस घेरे को किस तरह से बढ़ाना है और इतना ही रखना है तो भी रख सकते हैं, अगर बढ़ाना है तो जितना भी आप घेरा बढ़ाए इसमें कोई खिंचाव कोई झोल नहीं आएगा। आप बीच बीच में नीचे रख करके देखते जाइए। देखिए आखिरी डबल क्रोशिया है तो इसके ऊपर हमने दो बार बना दिया, फिर एक चेन। तो देखिए तीन की चेन को एक डबल क्रोशिया काउंट करेंगे तो छः के ऊपर हमारे सात हो गए। देखिए इस तरह से। तो इसी तरह से सारे राउंड बना लीजिए जितना भी घेरा आपको बढ़ाना है। ये घेरा बनाना बहुत ही इजी है और बहुत अच्छे से बन जाता है। प्लेन घेरा बनाते हैं तो कई बार झोल आता है, खिंचाव आता है। इस घेरे में आपको कुछ नहीं होगा। एक जो हमने फ्रंट पोस्ट वाला घेरा बनाया है इसमें भी हमारा इसी तरह से एकदम से परफेक्ट बनेगा और इस वाले घेरे में भी इसी तरह से है, एकदम से अच्छे से बनेगा। इसमें कोई झोल नहीं आएगा, कोई खिंचाव नहीं आएगा। देखिए आखिरी वाले के ऊपर दो बना दिया। तो देखिए इसी तरह से हमें घेरा बनाना है जितना भी हम बनाए। देखिए नीचे रख करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कहीं पर भी खिंचाव भी नहीं आता और झोल भी नहीं आता। देखिए इसमें भी हमने बनाए हैं राउंड। पहले हमारे तीन थे, फिर चार, पाँच, छः, सात और आठ, आठ आठ तक हमने रो बनाई है। देखिए पाँच से, तो जितना भी घेरा आपको चाहिए इसी तरह से बढ़ा लीजिए। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो समझ में आ गया होगा, मेरा समझाने का तरीका आपको समझ आ रहा होगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये जो पैटर्न है वो हम अगले वीडियो में दूसरे पार्ट में बता देंगे आपको। तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में जो बेल आइकन घंटी आती है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.